जय हिंद साथियों, सबसे पहले आपको अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आज दोस्तों आपके मन में उठ रहे बहुत सारे सवालों का हल मिल जाएगा, जैसे कि दोस्तों 21 जून को ही क्यों मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस, कैसे हुई इसकी शुरुआत और क्या है इस साल की थीम। इस वीडियो में हम इन्हीं चीज़ों के बारे में अध्ययन करेंगे। दोस्तों आज अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस मौके पर लोगों को शुभकामनाएं दी है। योग दिवस कार्यक्रम में शामिल होने के लिए वह कल कर्नाटक पहुंचे। आज उन्होंने 15,000 लोगों के साथ योग किया। पीएम मोदी प्रतिष्ठित लिंगायत समुदाय के गुरुकुल सुत्तूर मठ भी जाएंगे। राज्यपाल थावरचंद गहलोत, मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई, वरिष्ठ भाजपा नेता बी एस येदियुरप्पा और पार्टी के प्रदेश इकाई के प्रमुख नलिन कुमार कतील ने यहां येलहांका वायुसेना अड्डे पर प्रधानमंत्री मोदी की अगवानी की थी। दोस्तों क्यों मनाया जाता है आज के दिन यानी कि 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस? 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाने की वजह यह है कि 21 जून उत्तरी गोलार्ध का सबसे लंबा दिन होता है। सबसे पहला अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस साल 2015 को 21 जून को मनाया गया था। योग भारतीय संस्कृति का अहम हिस्सा है, जिसे सदियों से कई बीमारियों का उपचार करने के लिए किया जा रहा है। भारत के साथ ही आज पूरी दुनिया योग की ताकत को समझ गई है। योग के महत्व को समझते हुए देश और दुनिया में 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाया जाता है। हेल्दी लाइफ यानी कि स्वस्थ जीवन के लिए योग करना बेहद जरूरी है। योग बॉडी में ऊर्जा का संचार करता है और शरीर को स्वस्थ रखता है। प्राणायाम, आसन, योग मुद्राएं करने से बॉडी में यानी कि शरीर में ऑक्सीजन का संचार बेहतर होता है। हेल्दी लाइफ, स्वस्थ जीवन के लिए योग करना बेहद जरूरी है। 21 जून को क्यों मनाया जाता है योग दिवस? देश और दुनिया में योग के महत्व को बरकरार रखने के लिए 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाया जाता है। योग करने का सबसे ज़्यादा श्रेय हमारे देश के ऋषि मुनियों को जाता है। 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाने की वजह यह है कि 21 जून उत्तरी गोलार्ध का सबसे लंबा दिन होता है। भारतीय परंपरा के मुताबिक ग्रीष्म संक्रांति के बाद सूर्य दक्षिणायन होता है। सदियों से माना जाता है कि इस समय योग करने से लंबी उम्र होती है।
सबसे पहले अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया गया? सबसे पहला अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2015 में 21 जून को मनाया गया था। इस दिन की पहल भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने की थी। मोदी जी ने 27 सितंबर 2014 को संयुक्त राष्ट्र संघ की बैठक में योग दिवस मनाने का प्रस्ताव रखा था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के प्रस्ताव को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने स्वीकार कर लिया और तीन महीनों के अंदर अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के आयोजन का ऐलान कर दिया। दुनिया में 2015 में पहली बार विश्व योग दिवस मनाया गया। दोस्तों, विश्व में पहली बार विश्व योग दिवस कब मनाया गया था? तो 2015 में मनाया गया था। योग दिवस पर भारत का रिकॉर्ड क्या रहा है? प्रधानमंत्री मोदी के प्रस्ताव को मंजूरी मिलने के बाद 21 जून 2015 को पहला अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया। इस योग दिवस पर करीब पैंतीस हजार से ज़्यादा लोगों ने दिल्ली के राजपथ पर योगासन किया, जिसमें चौरासी देशों के प्रतिनिधि शामिल थे। पहली बार इतने बड़े मंच का आयोजन गिनीज बुक रिकॉर्ड में दर्ज किया गया। इस साल योग दिवस पर पीएम नरेंद्र मोदी कर्नाटक के मैसूर पैलेस में योग किए हैं। अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2022 की थीम क्या है? दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 2022 की जो इस बार की थीम है वो है योगा फॉर ह्यूमैनिटी। क्या है दोस्तों? योगा फॉर ह्यूमैनिटी, जिसका अर्थ है मानवता के लिए योग। क्या है? मानवता के लिए योग। इस थीम के साथ दुनिया भर में 21 जून को विश्व योग दिवस के रूप में मनाया जाएगा और मनाया जा रहा है। दोस्तों, उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगा हो। आप भी सुबह सुबह योग किए होंगे और दोस्तों नहीं भी किए होंगे तो आप अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस में जरूर शामिल हुए होंगे, जैसे कि आप अपने घर पे ही उपस्थित होकर योग किए होंगे। दोस्तों, योग का महत्व हमारे शरीर के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है और इसे भारतीय ऋषि मुनियों से लिया गया है। जब भी आप भारतीय ऋषि मुनियों को देखते हैं तो वह किसी न किसी आसन में ज़रूर होते हैं, जिनसे यह सं-, यह संकेत मिलता है कि इनकी लंबी उम्र का जो कारण है, इनकी जो लंबी उम्र का कारण है वो है योग। दोस्तों, योग करने से हमारा जीवन जो होता है वो लंबे समय तक चलता है। कैसा लगा वीडियो आपको कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thanks for watching this video. जय हिंद साथियों, सबसे पहले आपको अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आज दोस्तों आप।